एक जील के किनारे एक कच्छवा और दो हंस रहते थे। एक बार गर्मियों के मौसम में जील का पानी सूखने लगा। दोनों हंसों ने फैसला किया कि वे दूसरी जील में चले जाएंगे। कच्छुई ने भी उनके साथ जाने की इच्छा जताई। हंसों ने कहा कि अगर आस्ते में बात नहीं करे तो वे उसे अपने साथ उड़ा कर दूसरी जील में ले जाएंगे। एक उपाय निकाला। हंसों ने एक बड़ी सी लकडी को अपने मौ में दबा लिया और कच्छुई ने डंडी के बीच का हिस्सा अपने मौ में दबा लिया। और इस प्रकार वे तीनों उड़कर दूसरी जील में जाने लगे। जब वे उड़ते उड़ते एक शहर के उपर से गुजर रहे थे तो लोगों ने कच्छुई को उड़ता दे कुछ व्यंग किया। कच्छुई ने उनका जवाब देने के लिए जैसे ही अपना मूँ खोला वे धड़ाम से जमीन पर गिर गया और घायल हो गया। ऐसी ही सुन्दर और रुमांचक कान्या सुन्वी के लिए प्लीज लाइक दे वीडियो और सब्सक्राइब मैं चानल। थैंक यू बाई